CB350 एकदम लोगा लाड़ गाड़ी है जिस तरीगे की गाड़ी है उस तरीगे के साउंड बहुत मजा आने वाला है इसको चलाने में ये सारे एडवांस लेवल के फीचर्स आपको मिलते हैं इस बाइक में होंडा की तरफ रॉयल इंफील की बाइक में देखने को नहीं मिलता है हॉंडा में मुझे ये चीज़ पहली बार देखने को मिली है चुकि काफी इल्टिमेट लग रहा है ये है हॉंडा CB350 जिसको कम्टी ने अभी रिसेंटली लॉंच किया है इसमें काफी सरे ऐसे फीचर्स मिलते हैं चुकि रॉयल इंफील की किसी भी बाइक में देखने को नहीं मिलते हैं आज की इस वीडियो में आपको इस बाइक के बारे में सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूँ तो ये वीडियो जो है अपनी काफी ज्यादा स्पेसल है पिना इस के पीए पूरे जरूर देखिएगा नमसकार दोस्तों मैं हाट स्वागत करता हूँ आपका टेक्निकल एसस्टी प्यूर डिप चैनल पर सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के कलर की इस बाइक मैप को multiple colors बिल आते हैं आएक लिए दिखाता हूँ CB 350 में यहाँ पर यह black color ख़ड़ा हुआ है चुकी काफी ultimate लग रहे है एक green color यहाँ पर यह ख़ड़ा हुआ है CB 350 एक यहाँ पर gray color ख़ड़ा हुआ है आईए बात कर लेते हैं इसके dimensions की यहने की लंबाई, चोड़ाई, उचाई और बजन की इस bike का curve weight 187 kg है इसमें ground rails मिलता है 165 mm का और इसकी seat height 800 mm की length है इसके 2207 mm की width है 788 mm की इसकी height है 1110 mm की wheel basis में मिलता है 1441 mm का अब इसको 360 degree cover कर लेते हैं यह है इस bike की proper right profile यह है इसकी left profile यह है इसकी proper front profile आईए पास से दिखाता हूँ यह देखिए head handle वार beam का जो pattern है कुछ इस तरीगे का है headlight की अगर बात की जाए round shape में दी गई है smartly chrome से इसको cover किया गया है और headlight इसमें split LED headlamp के साथ में मिलती है यह देखिए ignition के on होते ही इसकी headlight automatically on हो जाती है hand side turn indicators यह देखिएगा यह भी on हो जाते हैं यह भी LED में दिए गए है और थोड़े वाथ flexible है Honda में मुझे यह चीज पहली बार देखने को मिली है यह देखो जिस तरीके के royal infield में front में suspension आते हैं उस तरीके का यहाँ पर कुछ type दिया गया है front में telescopic suspension है यह देखिए front mudguard body color में है और यह metal में दिया गया है front में 19 इंचेज का alloy wheel दिया है ऐलाइस का pattern कुछ तरीके का है बात कर लेते हैं टायर की MRF company के best quality के tubless tire offer किये है और टायर size भी मैं आपको दिखा दियता हूँ जुकी है 190-19 front tire में grips कुछ तरीके की मिलती है बात करते हैं इस bike के braking system की इस bike में dual general ABS मिलता है front wheel में 310 mm का disc braking system दिस्क में निशन के calipers मिलते हैं और दोनों साइड में यहाँ पर यह reflectors मिलते हैं इसके tank का pattern कुछ तरीके का है Honda का यहाँ पर 3D में badge मिलता है यहाँ पर यह tank pad यह देखिए tank कुछ तरीके pattern में है काफी ultimate काफी ज्यादा muscular लग रही है यह बाइक एंड यहाँ पर यह देखिए A20 के support fuel cap यहाँ पर यह क्रोम में दिया गया है इस bike में 15.2 लीटर की fuel tank capacity मिलती है इस angle से मैं आपको इस bike के tank handle war beam के pattern को दिखाता हूँ जो कि कुछ तरीके का है war beam इसमें यह देखिए chrome में दिये हैं जो कि काफी यादा rich feel करा रही है levers इसमें aluminium में दिये गई हैं काफी यादा premium है यहाँ पर यह rubber काफी अच्छी grip बन रही है सब भी feature बटन देख लेते हैं left handle पर यहाँ पर integrated switch low beam high beam passing उसके नीचे यहाँ पर यह navigation बटन क्योंकि यह deluxe pro variant है इसमें bluetooth की connectivity है इसके instrument cluster को operate करने के लिए उसके नीचे यह horn का button और उसके नीचे यह side turn indicator button इसके right handle पर यहाँ पर integrated switch engine start stop बटन उसके नीचे एक हजार लाइट का button handle पर यहाँ पर यह Honda की branding ignition इधर यह place किया गया है नॉर्मल चावी दी गई है यह देखिए Honda की branding है ignition के on होते हैं इसके meter की starting को जिस तरीके से होती है semi-digital instrument cluster दिया गया है इसमें left side में speedometer analog में है center में display दी गई है जिसमें काफी सारी informations मिल जाती है और यहां से इसको operate कर सकते हैं यह रेखिए battery voltage देख सकते हैं feel gauge range trip A trip B यह देखिए total automator gear shift indicator time देख सकते हैं यहां से exit और भी काफी सारी informations इसमें मिल जाती है एंड इस bike में traction control भी मिलता है जो की काफी अच्छी बात है royal infill की bike में देखने को नहीं मिलता है यह इसके साथ में advantage है यहां पर यह देखिए check engine indicator, neutral indicator, ABS indicator यह high beam indicator और sight turn indicator इधर यह दिये गए है और इसमें Bluetooth की connectivity मिलती है और यहां पर भी दो बटन दिये गए है यह रिखिए इसकी साथा से इसको operate किया जा सकता है यहां से भी easily और काफी ज्यादा यह smooth है काफी अच्छी तरीके से काम भी कर रहे हैं यहां पर एक USB C port दिया गया है अब अपने smartphone को यहां से charge कर सकते हो काफी अच्छा feature है यह इसमें इस bike में dual phone दिये गए है और यहां पर यह देखिए chrome से covering दी गई है इसकी वेज़े से काफी यादा rich यह look provide कर आ रही है इसको आईए वहां की बात कर लेते हैं जहां से इस bike की performance निकल कर आती है जी हां आप बिलको ठीक समझे इस bike के engine की इस bike में company ने 348.6 CC का सिंगल सिलेंडर एयर कूट BS6FI 4 stock 2 valve Honda कंपनी का cruiser segment पे best quality का engine लगा कर दिया है इसके engine की maximum power है 20.7 bhp की 5500 rpm और इसका maximum torque है 29.4 newton meter का 3000 rpm इसके engine से काफी अच्छी performance मिल जाती है power भी अच्छा है torque भी अच्छा है और इसी के साथ तक यह bike mileage भी काफी अच्छा देती है mileage के बारे मैं आपको प्रपर आगे बताऊंगा और मैं आपको इसके सर्वे सेट्डियूं के बारे मैं भी बताने वाला हूं जो कि कोई भी नहीं बताता है इधर यह Honda की branding यह पैड और टो अनपोल के साथ में है बिल्ड कोल्डिस की काफी अची है सेफ्टी पॉइंट अभी से इस बाइक में साइड इसेंड इंडिया गया है एक दम लोहा लाट कारी है काफी आदा मजबूत है यह देखिए बिलियन फूट पैड सीबी 350 का इधर बैज लगा हुआ ह एंट सीड जो है राइडर कली स्पेसली काफी आदा कमफरेबल है फिलियन कली भी कमफरेबल है ग्रेवरिल का पैटर्न कुछ तरीके का है यहां पर यह हैलमेट लॉक लगा हुआ है कफी अच्छी बात है बात करते हैं रियर सस्पेंशन की रियर में कमप्री ने मल्टी एंसेट यहां पर यह एडिशनल प्रोडेक्शन फाइवर की है यहां पर यह लेडी फोट पैड यह साडी गाड लगा हुआ है पाग कर लेते हैं रियर वील की रियर में कमप्णी ने 18 इंचेस का अलवील दिया है हमारे यह कमपनी का क्वाल्टिकर फिलेस टायर एंड टाय ने 180 पर दोन concur lounge यह पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह रिक्सिरह उत्या कि थिए पर FUCKा पर प्लेकिन सिंस्टम की स्टाइग में जै से के मैं नहीं से कि बताया इसमें डूल चैनल में दिया एकिया है रियर वील मेर्म का डिस्क भीक्लीइग इनद भीन करते हैं यह देखो इस बाइक के एक्जॉस्ट का पैटरन को जिस तरीगे का है कि रिखिए साइलेंचर काफी गजब लग रहा है इदर यह सिंगल मुफलर कि एलुमिनियुम में टिक टिक की आवाज काफी आदा सैटिस्पाइंग साउंड दे रही है एडिशनल इंजन कुछ इस तरीगी के पैटरन में है बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं इंजन साउंड सुन लेते हैं एक्जॉस्ट नोट सुनते हैं सिंगल एड़न पर यह बाइक स्टार्ट हो गई आइडियल कंडिशन पर इंजन साउंड सुनिये आइडियल कर दो प्रोड़न देता हूं मैं कापी हैवी साउंड है भाई इसका जिस तरीके की गाड़ी हो तरीके के बहुत मज़ा आने वाला है इसको चलाने में आइए बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस मैलेज सर्विस वारंटी प्रोज एंड कॉन के साथ साथ मेरे परसनल ओपिनियन की होंडा कंपनी अपनी इस नई बाइक पर तीन साल की इस्टेनर्ड वारंटी देती है और 42,000 किलोमीटर तक इस्टेनर्ड वारंटी देती है माइलेज के अगर बात की जाए तो बाइ 35 से 40 के बीच में आप इससे आराम से निकाल सकते हो वे डिपैंड करता है बाइक कंडिशन, रोड कंडिशन और आपकी राइडिंग कंडिशन पर भी बात कर लेते हैं इसके सर्वेस रेडियूल की इसमें कंपनी तीन सर्वेस फ्री देती है आई अब बात कर लेते हैं इसके सभी वेरिंट की और उनकी प्राइस की इस बाइक में टोटल दो वेरिंट आते हैं CB350 Deluxe, CB350 Deluxe Pro ये जो मैंने अभी आपको बाइक दिखाई है ये इसका प्रो वेरिंट है और दोनों के बीच में लगबग 20,000 रोपय का अंतर है अन रोड आते हैं इसकी एक सभी प्राइस स्टार्ड हो जाती है Deluxe की बेस वेरिंट की लगबग 1,99,000 के असपास और वो बाइक अन रोड आपको पड़ जाएगी लगबग 2,30,000 के असपास और ये जो मैंने अभी आपको बाइक दिखाई है ये इसकी एक सभी प्रो वेरि कर चल सकते हो ये बाइक है क्रूस सेग्मेंट की बाइक है तो इसकी नेक्स वीडियो में इसकी मैं राइड करूँगा इसके साथ में जो भी मेरा राइडिंग एक्स्प्रींस रहेगा वो मैं आपके साथ में सेयर करूँगा उस वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को स बिरूर दीजिएगा ठीक है और यदि आप इसी सेग्मेंट पे कोई और बाइक सेर्च कर रहे हो तो मैंने कई सारी पाइक का वॉकराउंड किया है उनका राइड रिव्यू किया है सबी वीडियो सालेडी चैनल पर एविलेबल है लिंक आपको आई बिटन में इस वीडियो क इस बाइक में टॉर्क जादा देखने को मिलता है इसमें फुल एलेडी हैडलेम सेट अप मिलता है एंड तीन सो तस एमेंब कर डेस्ट ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है फ्रेंट में अलॉई वील इसमें दिये गई है टूबलेस टायर मिलते है इसमें बड़ा टैंक मिलता है ज्यादा मिलती है यह सारे एडवांस लेवल के फीचर्स आपको मिलते हैं इस बाइक में होंडा की तरफ मैं आपको यह बाइक जो है अंडर पर्संट रेकमेंट करता हूं जो दोस्तों बस प्लालकुली स्टूडियों में इतना ही मुझे उम्मीद वीडियों को पसंद जो कि मैप लिए ऐसे ही इंटर्स्टिक वीडियों और इंपार्टेंट वीडियों ची हां भाई इंपार्टेंट वीडियों समय समय पलाता रहता हूं जैहिंत बंदे मातरम